जैशी कृष्णा दोस्तो वियसरा फैमली में आपका स्वागत है दोस्तो आज की वीडियो में हम सावन सोमवार की व्रत कथा सुनाने जा रहें इस कथा को शवन करने मात्र से प्राणी के सभी प्रकार की मनुकामनाय पूरी होती हैं तो अगर आप सावन सोमवार का व्रत करते हैं तब भी और नहीं करते तब भी इस कथा का शवन अवश्य करना चाहिए इससे भगवान शंकर की किरपा प्राप्त होती है और घर में सुक सम्रिद्धी का आगमन होता है और इस कथा को सुनने मात्र से वनवांचि संतान की प्रा उसके पास धन धानने किसी भी चीज की कमी नहीं थी लेकिन उसकी कोई संतान नहीं थी और वह इसी कामना के लिए रोज सोमवार के दिन भगवान शिवजी का पूजन करता था पूरी शद्धा भाव से भगवान शंकर का पूजन करता वरत करता और साइकाल के समय शिव दिर में जाकर घी का दीपक जलाया करता था उसके इस भक्ती भाव को देखकर एक दिन माता पारवती जी ने शिवजी से कहा कि हे प्रभू यह साहुकार आपका अनन्य भक्त है इसको किसी बात का कश्ट है तो आपको उसे अवश्य दूर करना चाहिए शिवजी बोले कि हे प किरपा करके इसे पुत्र प्राप्ति का वर्दान दीजिए तब भोले नात ने कहा कि हे पारवती साहुकार के भाग्ये में पुत्र का योग नहीं है ऐसे में अगर इसे पुत्र की प्राप्ति का वर्दान मिल भी गया तो वह केवल बारा वर्ष की आयू तक ही जीवित रह साहुकार यह सारी बाते सुन रहा था इसलिए उसे ना तो खुशी हुई और ना ही दुख हुआ वह पहले की तरह ही भुलेनात की पूजा अचना करता रहा उधर से ठानी गर्वती हुई और नोवे महिने से उसे सुंदर बालक की प्राप्ती हुई परिवार में खूब हर्श उल्लास मनाया गया लेकिन साहुकार पहले की तरह रहा और उसने बालक की 12 की आयू हो गई तो एक दिन साहुकार की सिठानी ने बालक की विभा के लिए कहा तो साहुकार ने कहा कि वह अभी बालक को पढ़ने के लिए काशी भेजेगा इसके बाद उसने बालक के मामा जी को बुलाया और कहा इसे काशी पढ़ने के लिए ले जाओ और रास्ते में ज एक राजकुमारी का विवा था जिससे उसका विवा होना था वह एक आंक से काना था तो उसके पिता ने जब अती सुंदर साहुकार के बेटे को देखा तो उसके मन में आया क्यों ना इसी को घोडी पर बिठा कर शादी के सारे कार्य संपन करा लिये जाएं तो उन्होंने माम जिसे बात की और कहा कि इसके बदले वे उन्हें बहुत सारा धन देंगे तो वहे भी राजी हो गए इसके बाद साहुकार का बेटा विवाग की बेदी पर बैठ गया जब विवाग का कार्य संपन हो गया तो जाने से पहले उसने राजकुमारी की चुन्डरी के पले पर लिख दिया कि तेरा विवाग तो मेरे साथ हुआ लेकिन जिस राजकुमार के साथ तुम्हें विदा करेंगे वह एक आँख से काना है इसके बाद वह अपने मामा के साथ काशी के लिए चला गया उधर जब राजकुमारी ने अपनी चुन्डरी पर यहा लिखा हुआ पाया तो उसने राजकुमार के साथ जाने से मना कर दिया तो राजा ने भी अपनी पुत्री को बारात के साथ विदा नहीं किया बारात वापस लोड गई उधर मामा और भांजे काशी पहुच गए थे एक दिन जब मामा ने यग्य रचा रखा था और भांजा बहुत देर तक बाहर नहीं आया तो मामा ने अंदर जाकर देखा तो भांजे के प्राण निकल चुके थे वह बहुत परिशान हुए लेकिन सोचा कि अभी रोना पीटना मचाया तो ब्राहमर चले जाएंगे और यग्य का कारी अधूरा रह जाएगा जब यग्य संपन हुआ तो मामा ने रोना पीटना शुरू किया उसी समय शिप पारवती उधर से जा रहे थे तो माता पारवती ने शिप जी से पूछा कि हे प्रभू यह कौन रो रहा है तभी उन्हें पता चला कि यह तो भोले नात क्या शिवा से जन्मा हुआ साहुकार का पुत्र है तब माता पारवती कहती है कि हे स्वामी इसे जीवित कर दें अन्यथा रोते रोते इसके माता पिता के प्राण निकल जाएंगे जब भोले नाथ ने कहा कि हे पारवती इसकी आयू इतनी ही थी सो वह भोग चुका है लेकिन मा के बार बार आगर करने पर भोले नाथ ने उसे जीवित कर दिया लड़का ओम नमश्वय कहते हुए जी उठा और मामा भांजे दोनों ने इश्वर का धन्यवाद दिया और अपनी नगरी की और लोटे रास्ते में वही नगर पड़ा और राजकुमारी ने उन्हें पहचान लिया तब राजा ने राजकुमारी को साहुकार के बेटे के साथ बहुत सा धन धानने दे कर विदा किया उधर साहुकार और उसकी पतनी छट पर बैठे थे उन्होंने यह प्रण रखा था कि यदि उनका पुत्र सकुषल ना लोटा तो वह छट से कूद कर अपने प्राण देंगे तब ही लड़के के मामा ने आकर साहुकार के बेटे और बहु के आने का समचा सुनाया लेकिन वे नहीं माने तो मामा ने शपत पुर्व कहा तब दोनों ने विश्वास हो गया और दोनों ने अपने बेटे बहु का स्वागत किया उसी रात को साहुकार को सपन में शिवजी ने दर्शन दिया और कहा कि तुम्हारी पूजा से मैं प्रसन्न हुआ हूँ इसी प्रका जो भी व्यक्ति इस कथा को पढ़ेगा या सुनेगा उसके समस्त दुख दूर हो जाएंगे और मनो वांच सभी कामनाओं की पूर्ती होगी बोलिये गौरी शंकर भगवान कीजै दोस्तो सावन सोमवार की व्रत कथा का शवन अवश्य करें और आपको कथा आई हो तो कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिखें आप सभी को ओम नमस्टिवाएं